तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में और ये है चोपता तुंगनाथ ब्लॉग का एपिसोड टू और इसका एक एपिसोड पहले ही आ चुका है, जो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको डिस्क्रिप्शन में या आई बटन से देख सकते हैं। तो ये सफ़र किया था हमने दिसंबर में और उस टाइम पे यहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फ़ गिरी थी और गिरती हुई बर्फ़ में ही हमने ट्रैक किया था चोपता के लिए। और सामने जो है टेंट सिस्टम देख रहे हैं, ये सारे हैं स्टे पॉइंट, यहाँ पे आप लोग स्टे कर सकते हैं। अगर आपका मन है तो थोड़ा होटल जो है, होटल से एक्सपेंसिव पड़ते हैं ये लोग, ये टेंट पर हाँ अगर आपका मन है तो आप लोग स्टे कर सकते हैं। और हमने लगातार सफ़र शुरू किया था अपना चोपता की तरफ और इसी बीच बीच में रास्ते में लगातार बर्फ़ भी गिर रही थी, कभी ज़्यादा हो रही थी कभी रुक रही थी, पर हमने लगातार अपना सफ़र जारी रखा चोपता के लिए, क्योंकि मेन एम हमारा था चोपता में पहुंचने का। और हसी वादियों का के नज़ारे लेते हुए हम लोग अपने सफ़र को लगातार कर रहे थे। और इसी बीच हमें दिखाई दिया ये जो छोटे-छोटे घर दिख रहे हैं आपको, ये एक्चुअली पे यहाँ पे जो स्थानीय लोग हैं जो ऊपर चोपता में रहते हैं उनके ये हैं मवेशी गृह, मतलब कि यहाँ पे ये लोग अपने जानवरों को जो ये इनके पालतू जानवर हैं उनको रखते थे और अभी ये लोग यहाँ पे इनको चारा हरा देने के लिए आए थे। तो इन्हीं में से एक भाई साहब को हमने पकड़ा और उनसे पूछा कि यहाँ टेंट का सिस्टम क्या है। इन लोगों ने हमें बताया कि करीबन हम पाँच लोग थे तो पाँच लोगों का इनने चार हज़ार रुपये बताया था, जिसमें हमारा खाना पीना और एक रात का रहना सब था। तो हमने पहले डिसाइड किया था कि हम लोग यहीं पे रहेंगे और मज़े करेंगे, पर फिर डिसाइड किया कि चलो नहीं, यहाँ पहले खाना खाना खा लेते हैं, उसके बाद चोपता जा, जाते हैं, फिर चोपता के बाद अगर मन हुआ तो वापसी आएंगे, नहीं तो हम चोपता से ही निकल लेंगे। ठीक है, तो इसके बाद हमने यहाँ पे खाना खाया और पराठे बनाए थे भैया ने, बहुत बहुत ही टेस्टी पराठे बनाए थे, साथ ही चाय वाय भी पी थी। और यहाँ खाना पीना नाश्ता करने के बाद हमने अपना सफ़र दोबारा से शुरू कर दिया था चोपता के लिए। और बर्फ़ की इन हसीन वादियों के बाद हमने दोबारा से शुरू कर दिया था अपना सफ़र चोपता के लिए। और नज़ारे देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थे। बर्फ़ लगातार गिर रही थी, सिर्फ कुछ ही समय थी जिस समय बर्फ़ रुक जा रही थी, बाकी लगातार पूरे सफ़र में हमारी बर्फ़ रही थी।
इसके बाद हम पहुँचे थे अपनी डेस्टिनेशन में, जहाँ हमने पहुँचना था चोपता। और जो ये नज़ारे देख रहे हो अभी, ये है चोपता के। यहाँ पे ढाबे भी थे और होटल भी है, पूरा ही माहौल है। इसके बाद हमने जाना था तुंगनाथ की तरफ, पर हमने तुंगनाथ कैंसिल कर दिया था क्योंकि हमने जब लोगों से पूछा तो लोगों ने बताया कि अभी वहाँ पे लगातार बर्फ़ गिर रही है और कम से कम चार से पाँच फीट बर्फ़ गिर चुकी है, ठीक है। और अपनी तो हाइट ही पाँच फीट है, तो मामला कुछ ऐसा ही था, ठीक है, जोक सपाट। पर हाँ, यहाँ से हमने ये ठान लिया था कि मतलब ये डिसाइड कर लिया था कि हम अब अपना सफ़र दूसरा शुरू कर देंगे, क्योंकि यहाँ से हमारे दूसरा सफ़र था औली के लिए, ठीक है, उसका भी ब्लॉग आएगा। <clears throat> मेन ये था कि हमने जो ये सामने टीम देख रहे हो, हमने इनसे जब पूछा कि ये लोग कितने बजे गए थे, तो इन लोगों ने बताया कि ये लोग सात बजे गए थे सुबह के और वापसी हुई थी इनकी तीन बजे। जो हम चोपता पहुँचे थे, हम तीन बजे पहुँचे थे और ये लोग सात बजे के तीन बजे, सात बजे जाने के बाद तुंगनाथ से वापसी इनकी तीन बजे हुई है। तो आप लोग समझ सकते हो कि हम लोग अगर तीन बजे जाते तो कितनी बजे ही आते और दिक्कतें ज़्यादा बढ़ जाती क्योंकि चार से पाँच फीट बर्फ़ बहुत ज़्यादा थी। तो अब हम जाएंगे तुंगनाथ फिर कभी। तो हमने यहीं से ले ली थी विदा और यहाँ से हमने जो बोलेरो दिख रही है, इसमें हम अपनी जहाँ जहाँ से हमने सफ़र की शुरुआत की थी वहाँ तक, जहाँ पे हमने गाड़ी खड़ी की थी वहाँ की तरफ रवाना हो गए। और इसी मैक्स में हम बाईस लोग गए थे। और यहाँ पे जो देख सकते हो, ये हम वहाँ पे पहुँचे हैं जहाँ पे हमने अपने लिए बूट किराए में लिए थे। और जो हम मैक्स में आए थे, इसमें हम बाईस लोग आए थे और बर्फ़ इतनी तेज़ हो रही थी कि बहुत मुश्किल से हमारा सफ़र हुआ था। लोग देख सकते हो कि बोलेरो के छत में भी बैठे थे और दो लोग आगे वाइपर बने हुए थे। लगातार शीशे, गाड़ी के शीशे में पानी डालना और हाथ से साफ करना, क्योंकि इतनी ज़्यादा बर्फ़ गिर रही थी कि ड्राइवर को कुछ दिख भी नहीं रहा था। जैसे तैसे बच बुझ के हमने अपना सफ़र पूरा किया और हम पहुंच गए अपनी डेस्टिनेशन में, जहां पे हमने अपनी गाड़ी खड़ी की थी। यहाँ से एक बहुत ही सुंदर नज़ारा दिख रहा था हिमालय का, देख सकते हो आप, पूरा अच्छा व्यू था। हालांकि कैमरे से उतना अच्छा नहीं आ रहा है, पर हाँ वहाँ आँखों से देखने में बड़ा मज़ा आया था, ठीक है। इसके बाद हमने अपना सफ़र शुरू कर दिया औली का। मिलते हैं अगले वीडियो।